सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। JASSI TECH में आप सबका हार्दिक स्वागत है। Wednesday, बुधवार का दिन है और तारीख है आज 7 फरवरी 2024। आज होगी bank nifty की weekly expiry and this will be one day before Nifty expiry, यानी कल Nifty की एक्सपायरी है और आज है bank nifty की एक्सपायरी। इसलिए सबसे पहले ये बोल दूं कि आज कुछ भी होल्ड करके Nifty में कल के लिए नहीं जाना, और आज Nifty में भी हो सकती है बहुत तकड़ी वॉलेटिलिटी। पर सबसे पहले तो आपको क्या जानना होगा, आप लोग इसी इंतजार में रहते हैं कि भाई क्या आज एक गैप अप, गैप डाउन या फ्लैट ओपनिंग, कैसी ओपनिंग हो सकती है। गैप अप ओपनिंग होने के पूरे पूरे आसार नजर आते हैं। क्यों ये कहता हूं कि होल्ड करके मत जाया कीजिए, क्योंकि मैं अक्सर ये कहता हूं कि भाई एक दिन, दो दिन, चार दिन, छह दिन आपको मार्केट पैसा दे देगी, लेकिन एक ऐसा दिन आएगा जब आप होल्ड करके गए होंगे कि आपके सारे के सारे जो भी प्रॉफिटेबिलिटी होएगी पिछले 8 दिन 10 दिन की, वो सब का सब डिप्लीट हो जाएगा। चलिए बात करते हैं आज Nifty से करते हैं शुरुआत कि Nifty की क्या स्थितियां हैं, Nifty कैसे चल सकती है। <clears throat> Nifty 9 डेमा के ऊपर है, बाय ऑन डिप्स की स्ट्रैटेजी। कल की भी यही बात हुई थी कि भाई इस पे सेल मत करना, आज भी यही कह रहा हूं। This is a buy on dips की स्ट्रैटेजी पे पूरा पूरा काम करने वाला। कोई डिप आता है तो वहां से इसमें आ सकती है बाइंग। बल्कि bank nifty की बात करूंगा तो bank nifty से बिल्कुल विपरीत, that is sell on bounce. चलिए बात कर लेते हैं 21,950 51 के ऊपर ही हम लोग बाय में आएंगे। 21,951 के ऊपर बाइंग में आएंगे, या ये कहिए कि अगर हम बहुत बड़ा गैप अप जो कि 22,000 के आसपास या 22,000 के पार होता है, तो अगर हमको 21,950 21,951 मिलता है, कोई डिप मिलता है, तो यहां से एक बार को बाइंग आ सकती है। 21,951 के बाद लेवल आएगा 21,990 991 का, और अगर वो पार होता है तो फिर दोस्तों 22,000 पार होकर हम 22,058 की तरफ जाएंगे। एंड 22,058 अगर पार होता है तो 22,093, और 22,093 पार हुआ तो 22,126 ऑल टाइम हाई को फिर से कर सकते हैं, हैं हम टेस्ट। और उसके बाद तो आपको पता है कि उसके ऊपर तो मैदान खुला दिखाई देता ही है। बात कर लेते हैं डाउन साइड पे। देखिए डाउन साइड पे 21,850 से पहले तो मैं सोचूंगा नहीं। 21,843 मेरा लेवल आ रहा है। अगर 21,843 कट जाता है तो वहां से सेल का सिग्नल मिल जाता है, और वहां से सिग्नल अगर 843 से मिलता है तो वो हमको 21,794 तक लेके आ सकता है। 21,794 के बाद 21,746, and after that it will be 21,700 in the down side.
ये बात हुई Nifty 50 की। Bank nifty की भी बात करेंगे, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं सी एन एक्स फाइनेंस यानी कि Nifty Financial सर्विसेज की। <clears throat> बीस चार सौ के ऊपर ही हम बाइंग के बारे में सोचेंगे, सीधा सीधा बोलता हूँ। बीस चार सौ के बाद सीधा सीधा लेवल आता है बीस चार सौ साठ का, बीस चार सौ साठ के बाद बीस पाँच सौ बीस के करीब के लेवल्स आते हैं। डाउन साइड पे अगर बीस दो सौ चालीस टूटता है, बीस दो सौ चालीस क्या है, बीस दो सौ चालीस कल का लो है, बीस दो सौ चालीस अगर टूटता है तो वहां से एक बार को हमको बीस एक सौ अस्सी, बीस एक सौ दस, एक सौ बीस तक के लेवल्स डाउन साइड पे देखने को मिल सकते हैं। फिन Nifty में नई वीक के आज शुरुआत होगी। खैर हम बात अब कर लेते हैं निफ-, Nifty, फिन Nifty के बाद bank nifty की ही शुरू कर लेते हैं। कल जो होल्ड करके लेके गए हैं पहले तो वो सुन लो। कल एंड टाइम पे अगर आप देखोगे तो प्रीमियम्स बहुत हैवी थे, चाहे वो कॉल साइड है चाहे वो पुट साइड है, बहुत तेज थे प्रीमियम्स। उसका लाभ क्या होता है, उसका लाभ क्या जो आज गैप अप होने वाला उससे किसी को मिलने वाला है, शायद वैसा लाभ ना मिले। और जो आउट ऑफ the money लेके गए उनको भी कोई ऐसा लाभ मुझे तो प्रतीत नहीं हो रहा, और अगर मिले तो उनको पता है कि उनको क्या कर देना चाहिए, पहली फुर्सत में क्या करना चाहिए। Bank Nifty sell on bounce है, कोई शक नहीं इसमें। कल लास्ट टाइम पे अगर आप देखोगे तो 330 के करीब ऐसा लग रहा था 45, 770, 774, 775 के आसपास कहीं ना कहीं bank nifty दिख रहा था। एडजस्टेड क्लोजिंग जो एवरेज क्लोजिंग आई वो आई 45,690 की, which is से अबाउट 80-90 पॉइंट तो आपको पहले ही उसने वहां से आपको मार दिया। तो जितना भी कल होल्ड करके गए हैं उनको, जो कॉल होल्ड करके गए हैं उनके लिए पहले तो यही दिक्कत, यहाँ पर जो प्रीमियम मीटिंग हो गई होगी लास्ट में उसकी दिक्कत है। लेकिन जो आज पुट होल्ड करके लेके गए हैं उनको तो भाई अगर गैप अप हो गया तो दिक्कत आनी ही आनी है, उनको तो पहले ही कल ही दिक्कत आ रही थी, अब भी दिक्कत आनी है। तो भाई जो bank nifty में होल्ड करके गए हैं उनके लिए थोड़ा दिक्कत भरा सबब है। बात कर लेते हैं कि किस तरह से bank nifty चल सकता है। देखिए bank nifty जब तक जब तक अब ये 45, 860, 61 के ऊपर ना चले, पैंतालीस आठ सौ साठ, आठ सौ के ऊपर बेसिकली अगर मैं कहूँ, क्यों 800 के ऊपर, कारण क्या है उसका, आप ये समझ लीजिएगा कि 45 800, 45 700, 45 800, मेनली 45 700 पे सबसे ज्यादा कॉल राइटर खड़ा है। 45 700 पर कल कितना कॉल राइटर आया है, नया 75,945 कॉन्ट्रैक्ट्स नए लिखे गए हैं, 75,945। It means अगर हम 45 700 के ऊपर ओपन होते हैं, let us assume कि हम 45 700 के ऊपर अगर हम ओपन होते हैं और सस्टेन करते हैं, और सस्टेन करते हैं तो हमारे लिए 45,800 ही एक बड़ा रेजिस्टेंस, इमीडिएट रेजिस्टेंस जो है वो 45,800 रहेगा। 45,800 अगर पार हुआ तो फिर हमको 46,000 तक कोई खास बड़ा रेजिस्टेंस नहीं नजर आता है। 46,000 को अगर हम ब्रीच करने में कामयाब होते हैं और कम से कम 15-20 मिनट अगर उसके ऊपर रहने में कामयाब हो जाते हैं तो भाई फिर 46,250, 260 के लेवल्स दिखने में हमें शायद देर ना लगे। क्यों? 46,250, 260 क्या है? अभी तक का सबसे बड़ा रेजिस्टेंस वही है। अब इस समय का सबसे बड़ा रेजिस्टेंस 46,250, 260 चार्ट्स पे नजर आता है। आपने जनवरी मंथ में भी उसके ऊपर क्लोजिंग हम नहीं दे पाए और पिछले साल में भी उसने दो बार डबल टॉप, एक बार नहीं डबल टॉप दो दो बार लगाया वहां पे। तो ये एक लेवल है जिसका कई दिनों से मैं बात भी कर रहा हूं, तो 46,260 तक आ सकता है। लेकिन दोस्तों अब 46,7, 45,700 की तो बात मैंने कर ली कि इसके ऊपर बहुत बढ़िया है, लेकिन अगर 45,600 एक बार को ब्रीच हुआ, 45,700 एक रेजिस्टेंस है अभी भी, बट उसके ऊपर अगर हम ओपन होते हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन एरिया ऑफ पेन या पॉइंट ऑफ पेन अभी भी 45,600 है as per the option chain. 45,600 क्यों है ऐसा, क्या सिचुएशन है? आप ये हिसाब लगाइए, 46,685 नए कॉन्ट्रैक्ट्स कॉल साइड में राइट किए गए और 49,128 नए कॉन्ट्रैक्ट्स पुट साइड में ऐड हुए हैं कल। तो अगर एडिशन बिल्कुल ऑलमोस्ट कोई ज्यादा फर्क नहीं है तो ये एरिया ऑफ पेन है, ये पॉइंट ऑफ पेन है। अब यहां से 45,600 से नीचे अगर जाते हैं तो कुछ लोग कहेंगे साहब 45,500 बहुत अच्छा सपोर्ट है। माफ कीजिएगा, 45,500 पे कोई खास सपोर्ट नहीं है। क्यों नहीं है? सिर्फ बारह हजार, सिर्फ 12,480 नए कॉन्ट्रैक्ट लिखे गए हैं पुट साइड में। 12,480 contracts on 45,500 on put side yesterday. उसके खिलाफ 45,500 पे 28,641 तो नए कॉन्ट्रैक्ट्स कॉल साइड के लिखे गए हैं, यानी कि लोग कितने ज्यादा बेयरिश डेटा बना के गए हैं। Data is bearish, but if it is a gap up, if it is a gap up, it doesn't mean कि हम उसको वहां से शॉर्ट कर देंगे। लेवल टू लेवल ही काम करना बेहतर रहेगा। कारण क्या है, अगर ये पैंतालीस पाँच सौ वाला, पैंतालीस छह सौ वाला, पैंतालीस सात सौ, अगर हम पैंतालीस सात सौ से आठ सौ के बीच में कहीं ओपन हो गए तो ये जितने भी कॉल राइटर्स यहाँ पे है ना, ये सब बैक फुट पे आ जाएंगे। इनके कईयों के, कईयों के क्या, मोस्टली के स्टॉप लॉसेस हिट हो जाएंगे। जब इनके स्टॉप लॉस हिट हुए तो समझ जाइएगा कि इनको यहां से पोजीशन छोड़नी पड़ेगी। स्टॉप लॉस हिट हो गए या पोजीशन छोड़ेंगे, या फिर जो अड़े रहेंगे, जो खड़े रहेंगे, अड़े रहेंगे, वो वैसे टूट जाएंगे।
तो यहाँ से एक शॉर्ट कवरिंग भी बन सकती है जो कि आपको 46,000, 46,200, 250 तक के लिए लेके जा सकती है अपसाइड पे। और डाउन साइड पे आपको पता है पैंतालीस छः सौ के नीचे तो फिर मेहम है, जो हमको पैंतालीस पाँच सौ कोई बहुत बड़ा सपोर्ट नहीं नजर आ रहा है। फिर सपोर्ट जो कहाँ नजर आता है, सपोर्ट तो भाई फिर पैंतालीस छः सौ अगर टूट गया ना तो ये समझ लीजिएगा कि सपोर्ट फिर दिक्कत भरा होगा। फिर दिक्कत आपको पैंतालीस दो सौ तक सीधा सीधा फोर्टी फाइव टू हंड्रेड तक, फोर्टी फाइव टू हंड्रेड तक कोई ऐसा बड़ा सपोर्ट नजर नहीं आ रहा है। <clears throat> तो दोस्तों ये हुई bank Nifty, Nifty, fin Nifty की बात। अब आपसे मैं इल्तजा करना चाहता हूँ, रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, क्योंकि बाद में ना कहें कि भाई पता नहीं था। 16 फरवरी 2024 से नया बैच शुरू हो रहा है। जो भी आना चाहे खुशी से आ सकता है, ज्वाइन कर सकता है। ऑलरेडी रजिस्ट्रेशंस ओपन कर रखी हैं मैंने, और बाद में मत कहिएगा कि साहब मेरी सीट आपको मैंने कहा था रखी नहीं आपने, तो भाई ऐसा कुछ नहीं होगा। पिछले बैच वाले जो लोग हैं जिन्होंने पिछले बैच में रजिस्टर करने के लिए रह गए थे, उन्हों, उनको इस बैच में शिफ्ट कर दिया गया है। तो कृपया ऐसा ना करें कि बाद में आपको कहें कि नहीं भाई अब इस बैच में जगह नहीं है। तो जल्द से जल्द कीजिएगा रजिस्टर। टेन थाउजेंड रुपीज़ उसका चार्ज है, इलेवन डेज का बैच है, जो कि आप फ़ोन पे, पेटीएम, जी पे से पेमेंट कर सकते हैं। नंबर डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, पिंड मैसेज में भी दे रखा है। नंबर है seven eight three four eight seven six seven three six. मैं यहाँ पर भी आपको बता देता हूँ। I repeat, seven eight three four eight seven six seven three six. Same number पर आपको पेमेंट करने के बाद व्हाट्सएप पर भी सेम नंबर पर अपना screenshot डाल देना है, सेइंग कि भाई registration for the sixteen February batch. जो भी आना चाहे खुशी से आ सकता है और आज ही कीजिएगा इसको रजिस्टर। उम्मीद करता हूं आपको हमारी ये पेशकश पसंद आती हो। अगर पेशकश पसंद आती है तो लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। और दोस्तों अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना तो बनता है। मेरी तरफ से आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं हैं। Good luck for the day. Bye bye.